और दोस्तों कैसे हो, मैं कौस्तव, आप देख रहे हो Kaustav wifi and Kaustav wifi channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो है Redmi 9 मोबाइल का unboxing है एंड उसके साथ साथ ही इसका जो रिव्यू है वो भी रहेगा। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिए, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से एक बात कहना चाहूँगा, क्या आप मेरे चैनल में नए हो, क्या आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी कभी सब्सक्राइब कर लो एंड नीचे में जो घंटी वाला बटन है उसके ऊपर क्लिक करके ऑल कर दीजिए, क्योंकि मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँगा तो सबसे पहले आपके पास ही नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या फीचर्स देखने को मिलेगा एंड कौन सा वाला मोबाइल आपको देखने को मिलेगा। ऑलराइट गाइस, welcome back. दोस्तों जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये जो Redmi का जो बॉक्स है तो यहाँ पे ये है। तो चलिए इसको खोल के देखते हैं इसका अंदर क्या चीज़ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये Redmi जो 9 जो मोबाइल है उसका बॉक्स है। तो यहाँ पे सब सब लिखा है मैं इंडियन नंबर वन जो ब्रांड है Redmi मतलब Xiaomi, तो यहाँ पे मेड इन इंडिया है। एंड यहाँ पे जो लिखा है चार G B RAM and five thousand milli ampere जो बैटरी है उसका मेंशन यहाँ पे किया गया है, तो यहाँ पे पूरा लिखा है। एंड दूसरे साइड में यहाँ पे Redmi का जो Redmi 9 जो मोबाइल है उसका नाम यहाँ पे लिखा गया है। एंड यहाँ पे आप जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पे MediaTek g35 जो प्रोसेसर है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ ही यहाँ पे और भी फिर से लिखा हुआ है 5000 मिली एम्पियर का बैटरी एंड उसके साथ साथ इन the box आपको 10 वाट का एक चार्जर आपको देखने को यहाँ पे मिलेगा। तो उसके बाद यहाँ पे 13 मेगापिक्सल का एक प्राइमरी कैमरा आपको देखने को मिलेगा जो बहुत ही अच्छा है। एंड उसके साथ साथ 2 मेगापिक्सल का और भी एक कैमरा आपको देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे डॉट नॉच डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगा जो कि 6.53 इंच का है, जो डिस्प्ले बहुत ही बड़ा है। एंड उसके साथ साथ ही यहाँ पे आपको 2.3 गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर आपको इसमें देखने को मिलेगा जो कि G35 Helio का G35 processor है। एंड उसके साथ साथ ही आपको फ्रंट फेसिंग कैमरा में आपको यहाँ पे जो देखने को मिलेगा, यहाँ पे आप देख पा रहे हो 5 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही अच्छा है। एंड उसके साथ साथ ही यहाँ पे आपको दो सिम एंड एक मेमोरी कार्ड एक ही साथ एक ही टाइम में आपको यूज़ करने को मिलेगा, यहाँ पे पूरा मेंशन है। एंड उसके साथ साथ ही यहाँ पे डुअल वोल्टी एंड उसके साथ ही वॉइस ओवर वाईफाई जो कॉलिंग है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, यहाँ पे आप देख पा रहे हो। एंड दोस्तों यहाँ पे जो मोबाइल का जो कलर है वो है कार्बन ब्लैक एंड इसका जो वेरिएंट है वो है चार चौंसठ जी बी। तो चलिए इसको अनबॉक्स करके देखते हैं इसका अंदर क्या क्या कंटेंट देखने को मिलता है। तो फटाफट इसको खोल के देखते हैं।
तो खोलने के बाद यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे ऐसा लुक है इसमें। तो मेन डिवाइस को साइड में रखते हैं एंड देखते हैं बॉक्स में और क्या क्या कंटेंट देखने को मिलेगा। तो फर्स्ट आपको एक बॉक्स देखने को मिलेगा, इसके अंदर आपको यूज़र मैनुअल आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे यूज़र मैनुअल, यूज़र गाइड आपको देखने को मिलेगा, जो कि कोई भी पढ़ता नहीं है। तो उसके बाद यहाँ पे सिम इजेक्टर टूल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा है। रेडमी में सभी मोबाइल में आपको ये इजेक्टर टूल आपको देखने को मिलता है। तो इसको भी साइड में रखते हैं एंड उसके बाद देखते हैं कंटेंट में और क्या क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे एक चार्जिंग केबल आपको देखने को मिलेगा, जो कि माइक्रो यूएसबी ही है। दोस्तों जैसे कि आप, आप देख पा रहे हो ये माइक्रो यूएसबी केबल ही दिया गया है, टाइप सी नहीं है। एंड उसके बाद यहाँ पे एक ट्रैवलिंग एडाप्टर आपको देखने को मिलता है, जो कि 10 वाट है। इन द बॉक्स आपको यही देखने को मिलेगा, फास्ट चार्जिंग आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो इसको सब कुछ साइड में रखते हैं एंड में जो मेन यूनिट है उसके तरफ बढ़ते हैं, मेन डिवाइस को तरफ बढ़ते हैं। तो मेन डिवाइस को खोलने के बाद यहाँ पे आपको जो देखने को मिलेगा ये मेन जो डिवाइस है तो ये यही है। तो यहाँ पे जो Xiaomi का जो लोगो है यहाँ पे लिखा गया है एंड उसके बाद यहाँ पे Redmi by Xiaomi ये भी लिखा गया है। एंड यहाँ पे एक डॉट नॉच जो डिस्प्ले है वो यहाँ पे है। एंड यहाँ पे एक फ्रंट फेसिंग कैमरा है जो कि 5 मेगापिक्सल है। एंड यहाँ पे एक स्पीकर दिया गया है जो ईयर स्पीकर है। एंड उसके बाद यहाँ पे एक सिम ट्रे दिया गया है, जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो यहाँ पे जो सिम ट्रे है यहाँ पे दिया गया है। एंड दूसरी साइड में यहाँ पे जो वॉल्यूम अप डाउन जो की है यहाँ पे है। एंड उसके साथ साथ ही यहाँ पे एक पावर बटन भी दिया गया है। एंड नीचे के साइड में यहाँ पे स्पीकर गिल दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे माइक्रो यूएसबी का पोर्ट दिया गया है। एंड यहाँ पे जो प्राइमरी माइक है, मतलब प्राइमरी माइक्रोफोन यहाँ पे दिया गया है। एंड टॉप साइड में यहाँ पे 3.5 का जो ऑडियो जैक है, मतलब ऑडियो पोर्ट है, यहाँ पे दिया गया है। तो बहुत ही अच्छा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे I R blaster जो Redmi का सभी मोबाइल में मिलता है तो इस मोबाइल में वो देखने को नहीं मिलेगा। एंड दोस्तों पीछे की तरफ यहाँ पे 13 मेगापिक्सल एंड 2 मेगापिक्सल का एक कैमरा दिया गया है। एंड यहाँ पे एक जो एलईडी फ्लैश है यहाँ पे दिया गया है। एंड यहाँ पे एक फिजिकल फिंगरप्रिंट के लिए एक सेंसर भी दिया गया है। एंड यहाँ पे भी फिर से Redmi का जो लोगो है यहाँ पे दिया गया है। तो उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हो यहाँ पे एक लाइनिंग है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो जो डिज़ाइन बहुत ही अच्छा लग रहा है। एंड ये कार्व डिज़ाइन है, यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो पूरा कार्व है। तो बहुत ही अच्छा मोबाइल है। तो इसको चलिए बूट करके देखते हैं इसका अंदर क्या क्या देखने को मिलता है। तो चलिए फटाफट इसको बूट करते हैं। एंड बूट करने के टाइम जितना टाइम लगेगा उस टाइम में आप फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं हर दिन ऐसा ही टेक्नोलॉजी रिव्यू कोई भी unboxing इस चैनल में रहता रहता हूँ। तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड इस वीडियो को लाइक कर दो। इस वीडियो को लाइक टारगेट रखते हैं 50, तो जल्द से जल्द आप उसको लाइक भी कर देंगे। तो चलिए इसको बूट करते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या फीचर्स देखने को मिलता है।
तो इस पेपर को थोड़ा हटा देते हैं, बहुत ही अनोइंग लग रहा है मुझे। गाइस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए क्योंकि लास्ट में हम बताएंगे इसका गुड एंड बैड साइड। तो इसके बाद यहाँ पे जो दिखा रहा है इन द बॉक्स ही आपको एम आई यू आई 12 का अपडेट आपको देखने को मिलेगा, मतलब इन बिल्ट MIUI 12 आपको इस मोबाइल में देखने को मिलेगा। तो इसको फटाफट सेटअप करते हैं एंड उसके बाद वीडियो को आगे बढ़ते हैं। दोस्तों सेटअप होने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये सेटअप हो गया। तो यहाँ पे बहुत सारे जो प्रीलोडेड ऐप्स है यहाँ पे आप देख पा रहे हो, तो इसको आप जस्ट अनइंस्टॉल कर सकते हो। एंड कुछ कुछ ऐप्स है जो इसको आप अनइंस्टॉल नहीं कर सकते हो, तो यहाँ पे आप वो कर लेना। तो फर्स्ट इसका हम बात करते हैं जो यूआई है, तो यूआई बहुत ही अच्छा है। तो यहाँ पे आपको MIUI 12 आपको देखने को मिलेगा एंड जो कि एंड्रॉयड वर्जन 10 में बेस्ड है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो एंड्रॉयड 10 है जो कि बहुत ही अच्छा है। एंड कुछ दिनों के बाद यहाँ पे जो अपडेट आएगा, जो सिक्योरिटी पैच अपडेट आएगा, तो इससे चलते आपका जो बहुत सारे जो सिक्योरिटी अपडेट है वो आपको इसमें देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो इसका जो सिक्योरिटी अपडेट है तो वो 2020 का अक्टूबर में आपको इसमें डाला गया था। तो उसके बाद फिर से आपको एक सिक्योरिटी अपडेट मिलेगा जल्द से जल्द। एंड यहाँ पे जो MIUI 12 है बहुत ही अच्छा है, इसका जो वर्जन है, जो यूआई है बहुत ही अच्छा है। इसमें जो ऐप्स है बहुत ही स्मूथ चल रहा है अभी फ़िलहाल। तो इसमें जो यूआई है बहुत ही अच्छा है। एंड यहाँ पे आप देख पा रहे हो जो ऐप्स ओपनिंग टाइम है कितना लेस है, क्योंकि इसमें जो G35 processor है उसके चलते इसमें जो भी परफॉर्मेंस देख रहा देख रहे हो तो ठीक ठाक ही लग रहा है मुझे। तो इससे और कुछ एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि जो मोबाइल है इसका जो प्राइस है इससे चलते ठीक ठाक ही है। अगर आप एक दो हज़ार एक्स्ट्रा दे दे तो उस टाइम आपको इससे भी और भी अच्छा मोबाइल देखने को मिलेगा। तो इसका फर्स्ट हम कैमरा टेस्ट कर लेते हैं। तो कैमरा का खोलने के बाद यहाँ पे हम, हम एक पिक्चर खींच लेते हैं। तो इसको जस्ट अलाउ कर देते हैं। तो इसको हम फर्स्ट एक पिक्चर खींच लेते हैं। तो इसका जो सैंपल है हम दे देंगे आपको। जो पिक्चर आ रहा है ठीक ठाक ही तो मुझे लग रहा है, मुझे पता नहीं है। पिक्चर को लैपटॉप में देखेंगे तो तब मुझे पता चलेगा कैसा पिक्चर आ रहा है। तो ओवरऑल यहाँ पे जो पिक्चर क्वालिटी है ठीक ठाक ही मुझे लग रहा है। तो इसी प्राइस रेंज में तो कुछ दिन पहले मैंने रेडमी का जो नाइन ए मोबाइल है उसका unboxing किया था मैंने। तो अगर वो वीडियो आपने नहीं देखे हो तो ऊपर में यहाँ पे आई बटन में वो वीडियो मिल जाएगा, तो वो देख लेना। तो उससे जो कैमरा का क्वालिटी है उससे भी अच्छा है इस मोबाइल में। तो यहाँ पे जो इसका जो कलर है, यहाँ पे डिटेलिंग है बहुत ही अच्छा तरीके से यहाँ पे खींचा गया है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो स्क्रीन में।
तो इसका जो परफॉर्मेंस है ठीक ठाक ही मुझे लग रहा है। एंड अगर इसका बात करें, इसका जो सिम ट्रे है तो उसका बात करें तो यहाँ पे आपको दो सिम एंड एक मेमोरी कार्ड एक ही साथ यूज़ करने के लिए आपको देखने को मिलेगा। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो इसका जो सिम ट्रे है तो इसको हम थोड़ा फोकस कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो दो सिम एंड एक मेमोरी कार्ड एक ही साथ आप यूज़ कर पाएंगे, जो बहुत ही अच्छा मुझे लगा है। रेडमी का अभी के टाइम में जो मोबाइल आ रहा है सभी में ये आ रहा है, तो ये मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि बहुत सारे लोग सोचते हैं कि मोबाइल का जो स्टोरेज है उसमें हम कोई भी स्टोर नहीं करेंगे, जो मेमोरी कार्ड है एक्सटर्नल उसमें हम सब कुछ वीडियो फ़ोटो स्टोर करेंगे, तो उसके लिए और बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाता है कि दो सिम कार्ड एंड एक मेमोरी कार्ड यूज़ करने के लिए। तो रेडमी ने जो सोचा है बहुत ही अच्छा है। दोस्तों इस मोबाइल का जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है तो बहुत ही अच्छा है। दोस्तों मुझे इस प्राइस रेंज में इसका जो परफॉर्मेंस है वो मुझे सेटिस्फाई कर पाया, क्योंकि इस प्राइस तो ठीक ठाक ही है। नौ हज़ार रुपया में ये जो प्रोसेसर है, ये जो मोबाइल है ठीक ठाक ही आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों इस प्रोसेसर का और भी अच्छा वेरिएंट आना चाहिए था, हायर वेरिएंट आना चाहिए था, क्योंकि नौ हज़ार रुपया है तो इससे और एक हज़ार दे देंगे तो इससे भी अच्छा मोबाइल आ जाता है। लेकिन दोस्तों इस प्राइस रेंज में इसका जो परफॉर्मेंस है ठीक ठाक ही मुझे लगता है। दोस्तों आप बात कर लेते हैं इस मोबाइल का good side and bad side. तो फर्स्ट हम बात कर लेते हैं गुड साइड का। वो है फर्स्ट इस मोबाइल का जो डिस्प्ले है उसका जो वाइडनेस है। दोस्तों इस मोबाइल में जो डिस्प्ले का वाइडनेस है वो अप टू 400 निट्स तक जा सकता है। एंड दोस्तों सेकेंड जो है वो है L P D D R four X RAM आपको इस मोबाइल में देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों इस मोबाइल का जो थर्ड जो गुड पॉइंट है वो है आप इस मोबाइल में आपको जी थर्टी फाइव का एक प्रोसेसर देखने को मिलेगा with four G B RAM, जो कि बहुत ही अच्छा है। इस प्राइस रेंज में आपको थ्री जी बी रैम आपको देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छा है। इस मोबाइल में आपको फोर जी बी रैम देखने को मिलता है। एंड दोस्तों इस मोबाइल में जो सबसे अच्छा जो फीचर्स है वो है पी टू आई जो कोटिंग है, इसमें आपको देखने को मिलेगा, जो कि फ्लैश प्रूफ में काम करता है। मतलब आप बारिश के टाइम जब घर से बाहर जाते हो तो उस टाइम थोड़ा मोड़ा पानी गिर जाता है, तो उस टाइम आपका मोबाइल में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो ओवरऑल इस मोबाइल का जो परफॉर्मेंस है बहुत ही अच्छा मुझे लगा है, क्योंकि इस प्राइस रेंज में आपको कोई भी mobile M I twelve in the box आपको देखने को नहीं मिलेगा। इस मोबाइल में आपको in the box M I U I twelve जो है वो आपको देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा है। एंड दोस्तों इस मोबाइल का जो बैड साइड है वो है इस मोबाइल में आपको कोई भी I R sensor देखने को नहीं मिलेगा। इस मोबाइल में आपको फुल एच डी डिस्प्ले देखने को नहीं मिलेगा। इस मोबाइल में आपको U S B type C जो केबल है, जो पोर्ट है, वो भी आपको देखने को मिल, नहीं मिलेगा। एंड दोस्तों इस मोबाइल में आपको जो फास्ट चार्जिंग है वो भी देखने को नहीं मिलेगा। एंड दोस्तों इसके साथ साथ इस मोबाइल में आपको जायरोस्कोप जो सेंसर है वो भी आपको इस मोबाइल में देखने को नहीं मिलेगा, जो कि मुझे बहुत ही डिसअपॉइंटेड मुझको किया है।
तो अगर ये मोबाइल आप खरीदना चाहते हो तो नीचे में इसका डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, तो वहाँ से आप खरीद सकते हो। दोस्तों इसके बारे में कुछ भी आपका क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हो कमेंट में। एंड इसका जो डिटेल रिव्यू रहेगा, फुल रिव्यू रहेगा, सात दिन यूज़ करने के बाद तो हम दे देंगे। सात दिन के बाद इसको यूज़ करेंगे, फुल डे यूज़ करेंगे एंड उसके बाद ही इसका फुल रिव्यू देंगे। तो आज का जो वीडियो था वो सिर्फ और सिर्फ unboxing था एंड एक छोटा सा एक रिव्यू था। तो अगर आप फुल रिव्यू पाना चाहते हो तो इस चैनल को अभी का भी सब्सक्राइब कर लो एंड साइड में जो घंटी वाला बटन है उसके ऊपर क्लिक करके ऑल कर दीजिए, क्योंकि मैं जब कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले आपके पास ही नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए यही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।